तो प्यारे बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे किसी समीकरण के विमीय संतुलन या कहो विमीय सत्यता की जांच करना। अर्थात हम ये कहेंगे, अगर कोई समीकरण हमको दे दिया जाए और हमें उसकी सत्यता की जांच करनी हो तो हम विमीय विधि से किस प्रकार करेंगे। तो आइए इसके लिए हम जो है पहला क्वेश्चन ले लेते हैं अपना, टूटी चार पाई अंडर रूट लोटा बटे गिलास को ले लेते हैं। तो देखिए क्वेश्चन क्या दिया, अभी हम ये बताएंगे कि टूटी चार पाई अंडर रूट लोटा बटे गिलास हमने क्यों कह दिया, ताकि ये आसानी से आपको याद रहे। तो डियर आप देख रहे होंगे, आप देख पा रहे होंगे कि हमने जो क्वेश्चन नंबर एक लिया है वो देखो है क्या प्रश्न है। तो क्वेश्चन नंबर एक हम लिख रहे हैं, दिया है कि सूत्र t बराबर, आपको दिया है डियर कि सूत्र t बराबर two pi under root L बटा जी, एल बाई जी की सत्यता की जांच कीजिए, की सत्यता की, की सत्यता की जांच कीजिए, सत्यता की जांच कीजिए। तो ये हमारा है प्रश्न नंबर एक। तो देखो हमने इसका ये नाम क्यों कहा कि टूटी चार पाई अंडर रूट लोटा बटा गिलास। तो देखिए ऐसा इसलिए बोला ताकि ये आपको फार्मूला जो है आवर्तकाल का ये सदैव याद रहे, भूले ना। तो देखिए कैसे भाई, अगर हमने कहा चार पाई है तो चार पाई टूट गई, यानी कि अगर तोड़ दोगे तो चार को अगर तोड़ोगे तो चार का आधा, भाई किसी चीज को मारकर को ये तोड़ दो बीच से तो आधा हो जाएगा, तो चार का आधा कितना बचा, दो पाई। फिर हमने कहा अंडर रूट लोटा और बटे क्या कह दिया, गिलास। अब आप भूलेंगे नहीं, टूटी चार पाई अंडर रूट लोटा बटे गिलास, इसकी हमें सत्यता की जांच करना है विमीय विधि से। तो आइए डियर देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले सत्यता की जांच करने से पहले अगर आपको विमीय सूत्र नहीं आते हैं सही से तो आपको विमीय सूत्र भाई लर्न करने पड़ेंगे या कहो उनको निकालना सीखना पड़ेगा। तो इसके लिए अगर आपने हमारा डायमेंशनल फार्मूला मीन्स विमीय सूत्र वाला अगर लेक्चर नहीं देखा है तो आप उसे सबसे पहले देखिए, फिर इसको करिए तो ये और मजा आएगा। तो यहां से देखिए टी, टी डियर यहां पर क्या है, आवर्तकाल। तो जैसा कि हम जानते हैं कि आवर्तकाल की जो विमा होती है वो क्या होती है, आवर्तकाल यानी कि एक प्रकार का समय बनेगा, तो समय की विमा बच्चा क्या होती है, कैपिटल टी होती है। तो यहां से हम क्या करेंगे, जैसा कि हम जानते हैं कि समय की विमा या यूं कहो कि आवर्तकाल की, की विमा क्या कहेंगे, आवर्त काल की विमा। तो आवर्तकाल की डियर विमा क्या बनेगी? आवर्तकाल की आपकी विमा होती है कैपिटल टी। क्या डियर होती है? Capital T. उसके बाद में एल एल क्या होती है? यहाँ पर धागे की लंबाई होती है। तो जैसे कि हम जानते हैं कि लंबाई की विमा, क्या? लंबाई की विमा। तो लंबाई की विमा डियर क्या होती है? कैपिटल एल होती है। क्या डियर होती है? हमने कहा कैपिटल एल होती है। उसके बाद में जी जी क्या है? गुरुत्वीय त्वरण। तो हम क्या कहेंगे कि गुरुत्वीय त्वरण की विमा, क्या कहेंगे? गुरुत्वीय त्वरण की विमा। तो गुरुत्वीय त्वरण की विमा जो होती है वो एल टी माइनस टू होती है। क्या प्यारे होती है? एल टी माइनस टू। अब हम करेंगे क्या? जो हमें समीकरण दिया गया है, ये सब विमीय सूत्र या कहो ये सब मान क्या करेंगे, हम समीकरण में रख देंगे। तो आगे से चाहूँ तो आप इस प्रकार लिख सकते हो कि ये विमाएँ क्या, कि ये विमाएँ ये विमाएँ दिए गए, ये विमाएँ दिए गए दिए गए समीकरण समीकरण में रखने पर, समीकरण में रखने पर। तो समीकरण अपना देखिए क्या है, t बराबर two pi under root L by G. तो t, t की विमा इधर से देखिए बच्चा, ये तो कैपिटल टी ही हो गई, क्या हो गई? कैपिटल टी बराबर टू पाई। टू पाई क्या है? एक नियतांक है और नियतांक का कोई विमीय सूत्र नहीं होता है, तो इसे हम क्या करेंगे? नेग्लेक्ट कर देंगे। क्या करेंगे? नेग्लेक्ट कर देंगे। तो इसको तो आप छोड़ दीजिए, इससे कोई मतलब ही नहीं रहा। अब यहां से देखिए डियर क्या है, under root L by G. तो लंबाई की विमा आपने देखा क्या है? एल है। क्या है डियर? एल है। उसके बाद में आप देखिए फिर है जी, तो जी का कितना है विमा? एल टी माइनस टू। क्या है? एल टी माइनस टू। ध्यान से देखो तो एल से एल तो क्या होगा? मर जाएगा, तो बचा क्या? टी माइनस टू नीचे बचा, और टी माइनस टू ऊपर आएगा तो काहे का हो जाएगा? प्लस का। तो इस प्रकार डियर हम क्या कहेंगे, ये टी रहा, और इधर से आप ध्यान से अगर देखें तो ये अंडर रूट और टी की कितना हो जाएगा? टू हो जाएगा। और टी की टू को हम रख सकते हैं टी की वन मल्टीप्लाई बाई टी की वन। अब अंडर रूट चल रहा है तो बचेगा क्या डियर यहाँ से? ये ये केवल टी रह जाएगा। क्या रह जाएगा? यानी कि टी बराबर आप देखेंगे ये क्या आ गया आपका, टी आ गया। तो इस प्रकार आप देखिए कि ये अगर समीकरण का देखो तो लेफ्ट हैंड साइड था, और ये कैसा था, ये समीकरण का डियर क्या था, राइट हैंड साइड। तो इस प्रकार हम क्या कहेंगे, यहां पर आप देखिए तो लेफ्ट हैंड साइड बराबर क्या आया है, राइट हैंड साइड। तो आप देखेंगे कि लेफ्ट हैंड साइड की जो विमा है वो बराबर राइट हैंड साइड की विमा है। अतः हम क्या कहेंगे, अतः अतः दिया गया, अतः दिया गया समीकरण, दिया गया समीकरण विमीय विमीय विधि से, विमीय विधि से सही है या कहो विमीय विधि से संतुलन की स्थिति में है, आप जैसा कहना चाहो। आप और अगर इस प्रकार नहीं हल करना चाहते हो तो इस प्रकार हल कर लेना। सबसे पहले डियर करना क्या, सबसे पहले दिया गया समीकरण आप क्या करना, ऐसे लिख देना कि दिया गया समीकरण और ये समीकरण नोट कर लेना, फिर ये सब विमाएँ लिख देना, फिर अब क्या करना, वही कि ये मान दिए गए समीकरण में रखने पर और साइड में लिख देना है जहां पर दो पाई क्या है, एक नियतांक है जिसकी कोई विमा नहीं, इसे छोड़ने पर तब लिखना या ऐसे हल कर लेना, जैसे आपका मन करे उस प्रकार से आप हल कर सकते हैं। अब डियर इसके बाद में हम क्या करते हैं, क्वेश्चन नंबर दो ले लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर दो में गति के समीकरण चलो देख लेते हैं। तो डियर आपने देखा होगा कि गति का जो पहला समीकरण होता है, गति का पहला समीकरण वो क्या होता है, v बराबर u plus A T. क्या होता है, v बराबर u plus A T. और जैसा कि इसमें आप जानते हैं कि v क्या है, अंतिम वेग है, और u क्या है, प्रारंभिक वेग है, और a क्या है, त्वरण है, और t जो है वो डियर किसका, समय का काम करता है। अब यहां पर हमें सिद्ध करना है कि ये समीकरण सही है या फिर ये समीकरण गलत है। तो देखिएगा हम लोग इसको सिद्ध करते हैं। तो सबसे पहले तो वही हमें विमाएं पता होनी चाहिए। तो v वेग है, तो जैसा कि हम जानते हैं डियर की वेग की विमा, वेग की क्या होती है, वेग की विमा होती है एल टी माइनस का वन। क्या डियर होता है, एल टी माइनस का वन। ये आपका वेग का विमा है। अब उसके बाद में तो ये तो v भी वेग और ये भी हमने कहा बस अंतिम वेग और प्रारंभिक वेग है, लेकिन है तो दोनों की दोनों वेग, तो दोनों की विमा क्या रहेगी, एल टी माइनस वन। और ए क्या है, ए जो है ये आपका बच्चा रेखीय त्वरण है, यानी कि त्वरण है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि त्वरण की विमा जो होती है डियर वो क्या होती है, तो त्वरण की विमा डायमेंशन फार्मूला ऑफ एक्सीलरेशन, तो त्वरण की विमा क्या होती है, एल टी माइनस टू। क्या डियर होती है, एल टी माइनस टू। और टाइम, टाइम का जो आप जानते हैं टाइम का डियर क्या होता है, टाइम का टी रहता है। क्या रहता है, यानी कि समय की विमा जो होगी वो समय की विमा क्या होगी, समय की विमा बराबर टी। अब हम क्या करेंगे, ये विमाओं के मान या यूं कहो वही कि ये मान, ये मान, ये मान कहां दिए गए, दिए गए समीकरण, दिए गए समीकरण में रखने पर, दिए गए समीकरण में रखने पर, तो दिए गए समीकरण में जब हम रखेंगे तो देखिए ये कुछ इस प्रकार से मिलेगा हमें। V का रखिए तो v का डियर क्या है, एल टी माइनस का वन, कितना है, एल टी माइनस वन बराबर u, तो u का वही वेग का क्या, एल टी माइनस वन, ये हो गया एल टी माइनस वन। फिर उसके बाद में प्लस त्वरण, त्वरण का क्या है, एल टी माइनस का टू, एल टी माइनस टू, और टाइम, टाइम का डियर क्या होगा, टी। अब अगर आप ध्यान से देखें तो ये तो एल टी माइनस वन वैसे ही रहेगा और प्लस अब क्या हो जाएगा, यहाँ देखो प्लस का वन है यहाँ माइनस का टू है, तो माइनस के टू से प्लस का वन गया तो माइनस का वन बचेगा डियर, तो एल टी माइनस ये रहेगा एल टी माइनस वन। और इधर से आप ध्यान से देखो तो ये चल रहा है एल टी माइनस वन। अब ध्यान से देखो ये क्या लिखा है, एक एल टी माइनस वन, और इधर से क्या लिखा है, एक एल टी माइनस वन। तो एक और एक जुड़ेंगे तो क्या हो जाएंगे, दो हो जाएंगे। तो हम क्या कहेंगे, ये हो गया दो और उसके बाद में एल टी माइनस का वन, और इधर से अगर देखो ध्यान से क्या चल रहा है, एल टी माइनस वन, लेकिन दो क्या है यहां पर, जहां, जहां दो बराबर क्या है बच्चा, ये एक कांस्टेंट है, तो इसका कोई विमीय सूत्र होता नहीं, तो इसे हमें क्या करना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा। तो छोड़ेंगे तो आप देखेंगे बचेगा क्या, ये बचेगा एल टी माइनस वन और बराबर इधर से डियर क्या बनेगा, एल टी माइनस वन। यानी कि वही बात आ गई कि लेफ्ट हैंड साइड की जो विमा है वो राइट हैंड साइड की विमा के क्या है, बराबर। तो फिर वही नीचे लिख देंगे क्या कि अतः दिया गया समीकरण विमीय विधि से या कहो विमीय रीति से क्या है, संतुलन में है, या कहो संतुलित, संतुलन की अवस्था में है या संतुलित है, आप जैसा कहना चाहें। अब इसी प्रकार बच्चा अगर आपको सेकंड equation दे दी जाए तो सेकंड equation जो है वो क्या होती है, जैसा कि आप जानते होंगे ये होती है डियर एस बराबर U T plus half A T square. इसकी आपको सत्यता की जांच करना है, तो बिल्कुल नहीं घबराना, बहुत आसान है। चलो हम इसको बता देते हैं, थर्ड वाला आप अपने आप करना। तो देखिए यहां पर एस जो है लाल, ये क्या होता है, विस्थापन होता है। क्या होता है, विस्थापन होता है। जबकि यू क्या है, वही प्रारंभिक वेग है, और टी क्या है, समय है, और ए क्या है, ये रेखीय त्वरण है। क्या है डियर, रेखीय त्वरण है। तो सबसे पहली बात क्या कि सबसे पहले हम इन सबके विमीय सूत्र लिख देते हैं। तो विमीय सूत्र ऐसा हमने कहा क्या है, यहां पर ये जो है डिस्प्लेसमेंट यानी कि विस्थापन का काम कर रहा है। तो विस्थापन, तो विस्थापन की जो विमा होती है, विस्थापन की विमा, वो विस्थापन तो हमने आपको बता रखा है अपने विमीय सूत्र वाले लेक्चरों में, विमीय सूत्र वाले लेक्चर में क्या बता रखा है कि लंबाई, चौड़ाई, दूरी, ऊंचाई, त्रिज्या सबकी विमा एल होती है। तो यहां पर विस्थापन की विमा इस प्रकार डियर क्या होगी, एल होगी। उसके बाद में टी यानी कि समय, अगर हम देखें समय, तो समय की विमा हमने कहा क्या रहेगी, ये तो रहेगी कैपिटल टी। और ए अभी हमने गुरुत्वीय त्वरण में देखा था और उसके बाद में रेखीय त्वरण में देखा था, क्योंकि गुरुत्वीय त्वरण चाहे रेखीय त्वरण दोनों की दोनों हैं क्या, त्वरण, और त्वरण की क्या होती है, एल टी माइनस टू। तो यहां से हम क्या कहेंगे कि त्वरण, त्वरण की विमा, त्वरण की विमा। तो त्वरण की विमा डियर क्या बनेगी? एल टी माइनस टू। क्या बनेगी? एल टी माइनस टू। अब इसके बाद में आप देखिए, अब हम क्या करेंगे, ये विमाएँ या कहो ये मान किसमें, समीकरण में दिए गए समीकरण में रखने पर। तो चाहे इस प्रकार लिख दो कि ये या इन, ऐसे लिखो इन विमाओं के, क्या लिखो कि इन विमाओं, इन विमाओं के मान दिए गए, दिए गए समीकरण में रखने पर, दिए गए समीकरण में रखने पर, तो दिए गए समीकरण में आप रख दीजिए। तो देखिए जब समीकरण में रखेंगे इन विमाओं के मान, या कहो ये मान, हमने कहा जैसा आप कहना चाहो वैसा आप लिख सकते हैं। तो ये मान रखोगे तो S क्या है डियर, विस्थापन, विस्थापन की जैसा कि हम जानते हैं क्या L होती है, और उसके बाद में U क्या है, ये तो प्रारंभिक वेग, और वेग का क्या होता है एल टी माइनस वन, क्या डियर होता है L T minus one into T, time का क्या होता है कैपिटल टी, और फिर प्लस एक बटा दो। तो ध्यान रखना एक बटा दो यहाँ पर क्या है, ऐसे लिख देना चाहे एक बटा दो इक्वल क्या कांस्टेंट, और कांस्टेंट का कोई विमीय सूत्र नहीं होता है, अर्थात इसे क्या करेंगे हम नेग्लेक्ट कर देंगे, या कहो अतः इसे नेग्लेक्ट करने पर। तो ये तो नेग्लेक्ट हो गया, तो बचा ए टी स्क्वायर। ए क्या है त्वरण, और त्वरण का डियर क्या होता है एल टी माइनस का टू, क्या होता है लाल मेरा एल टी माइनस का टू। और इसके बाद में अगर आप देखेंगे तो ये क्या बचा टी, टाइम, टाइम का क्या होता है टी, लेकिन टी स्क्वायर है तो यहाँ टी कितना हो गया टी टू हो गया, क्या डियर हो गया टी टू। अब ध्यान से देखो ये एल तो हम वहीं से नोट कर लेंगे, यहाँ से देखो ये प्लस का वन माइनस प्लस माइनस क्या हो गया zero, T power zero value one. तो ध्यान से देखो यहाँ बचा क्या, ये डियर बचा एल बचा, क्या बचा एल बचा। इसके बाद में ये देखो माइनस की दो और प्लस की दो, ये हो जाएगा कैंसिल, तो यहाँ से भी आप देखेंगे ये क्या बचा एल बचा। अब एक एल और एक एल मिलके ये डियर क्या हो जाएगा टू, और इधर से क्या हो गया एल और इधर से एल। अब यहाँ पर अगर आप देखो तो दो क्या है, दो तो कांस्टेंट है आपका डियर क्या है दो, दो ये आपका कांस्टेंट है, तो इसे तो हम नेग्लेक्ट कर देंगे। इसका मतलब ये यहाँ से आएगा क्या, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एल बराबर किसके हो जाएगा, एल बराबर एल के हो जाएगा। तो यहाँ से आप क्या कहेंगे कि लेफ्ट हैंड साइड की विमा जो है वो राइट हैंड साइड की विमा के क्या है, बराबर है। अतः हम क्या कहेंगे कि अतः दिया गया, दिया गया, दिया गया समीकरण, दिया गया समीकरण क्या है, विमीय विधि से, विमीय विधि से क्या है, सही है। विमीय विधि से डियर ये क्या है, सही है। अब इसी प्रकार तृतीय समीकरण जो होता है वो क्या होता है डियर, we square बराबर U square plus two A S, इसकी आप खुद ही जांच करना, बता हम दे रहे हैं। यहां पर क्या करना, v वेग है, अंतिम वेग चाहे प्रारंभिक वेग, वेग की विमा एक है, तो एल टी माइनस वन यहां डालना, एल टी माइनस वन यहां, दो कांस्टेंट है, इसको क्या करना, छोड़ देना। ए रेखीय त्वरण, त्वरण की एल टी माइनस टू, और ऐसे यहां पर क्या विस्थापन होता है, विस्थापन की डाल के इसी तरह से हल कर देना, ये भी आ जाएगा तुम्हारा सही है या फिर गलत है। उसके बाद में अब हम क्या करते हैं, हमने कहा कि हमें अब ये कोई जरूरी नहीं है कि तुमको सब समीकरण सही दे दे, सत्यता की जांच करो। अगर कभी अगर गलत दे देगा तो यहां पर तुम्हें क्या डज नॉट इक्वल लगाना पड़ेगा। चलो हम एक क्वेश्चन ऐसे लिख देते हैं, जैसे टूटी चार पाई लोटा बटे गिलास लिए थे, अगर आपको मान लिया ये क्वेश्चन दे दिया टी बराबर हमने कहा दिया है क्वेश्चन कहीं टू पाई अंडर रूट दिया है, दे दिया इसने जी बाई एल, क्या डियर दे दिया जी बाई एल, कहा इसकी सत्यता की जांच करो, सही है या फिर क्या है गलत। अगर इस प्रकार क्वेश्चन दे दिया तो टी तो आवर्तकाल अभी हमने लिखा था, अब हम ये मान नहीं लिखेंगे, सीधे लिखेंगे टी आवर्तकाल, आवर्तकाल का डियर बीमा क्या होता है कैपिटल टी, दो पाई क्या है यहाँ पर, दो पाई यहाँ क्या है डियर कांस्टेंट है, क्या है कांस्टेंट है, तो ये जब कांस्टेंट है तो इसे आप नेग्लेक्ट कर दीजिए, तो बचा क्या जी, जी गुरुत्वीय त्वरण क्या होता है एल टी माइनस टू, क्या डियर होता है एल टी माइनस टू, और नीचे एल, तो इधर लंबाई का एल, अब एल एल देखो ये तो क्या होंगे ऊपर आएगा माइनस वन, तो ये तो जीरो हो जाएगा, बचा क्या टी माइनस टू, यानी कि हम क्या कहेंगे टी, और इधर से डियर क्या अंदर रह गया रूट के अंदर टी माइनस टू, अब रूट जब हटाएंगे तो ये क्या बन जाएगा टी माइनस वन, भाई टी माइनस टू का स्क्वायर करेंगे यानी कि स्क्वायर रूट वर्गमूल निकालेंगे तो टी माइनस वन, और इधर से ये क्या बन गया टी। तो यहां पर अगर आप ध्यान से देखो तो लेफ्ट हैंड साइड की जो विमा है वो does not equal right hand side की विमा, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड की विमा राइट हैंड साइड की विमा के बराबर नहीं है। तो इस प्रकार हम यहां पर क्या लिखेंगे कि अतः दिया गया, अतः दिया गया, अतः दिया गया सूत्र, क्योंकि यह सूत्र है या समीकरण जैसा आप कहना चाहो, दिया गया सूत्र क्या है विमीय, विमीय, विमीय विधि, विधि से सही नहीं है, विमीय विधि से सही, सही नहीं है, विमीय विधि से सही नहीं है। तो कोई जरूरी नहीं कभी-कभी पेपर में जो है क्वेश्चन ऐसा पकड़ा देगा वो सही ही नहीं होगा। तो ये बच्चा था हमारा, कितने हो गए चार क्वेश्चन हो गए, ये क्वेश्चन नंबर चार था। अब इसके बाद में, और ये आपको जो एक और था पांचवा, ये आपको हल करना। हमने कहा हम कोई और क्वेश्चन ले लेते हैं, चलो हमने जैसे कि ले लिया, कहा कि F बराबर अभिकेंद्र बल का फार्मूला ले लेते हैं। अभिकेंद्र बल का फार्मूला F बराबर एम वी स्क्वायर बटे डियर क्या होता है? आर होता है। यह अभिकेंद्र बल का फार्मूला है। जहाँ पर F क्या है? अभिकेंद्र बल का काम करता है, m द्रव्यमान है, v वेग है और r क्या है? त्रिज्या है। क्या है r? त्रिज्या है। तो यहाँ पर फिर वही क्या, सबसे पहले तो विमीय सूत्र हमें पता होना चाहिए। तो हमने कहा डियर जैसे कि F क्या है तो बल, तो बल का विमीय सूत्र, बल का विमीय सूत्र हम जानते हैं क्या होता है, M L T minus two. क्या होता है बल का विमीय सूत्र? M L T minus two. V क्या है? वेग है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि वेग, वेग का विमीय सूत्र, तो वेग का विमीय सूत्र एल टी माइनस वन, क्या डियर होता है? एल टी माइनस वन। उसके बाद में आर त्रिज्या, तो हमने अभी कहा था लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, त्रिज्या, व्यास, जो कुछ हो, विस्थापन, सब का सब क्या होगा, यह सब एल होगा। तो यहाँ से देखिए त्रिज्या क्या क्या बनेगा, अगर ध्यान से आप देखें तो वो पथ की त्रिज्या का जो बनेगा विमीय सूत्र वो डियर क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एल हो जाएगा। तो यहाँ बल का रखिए, तो बल का आप रखेंगे तो M L T minus two, M L T minus two equal, उसके बाद में एम द्रव्यमान, यहाँ पर हम लिखे नहीं, तो द्रव्यमान का विमा जो होगा वो क्या होता है, बेसिकली एम होता है। क्या डियर होता है? एम। तो यहाँ पर क्या हो गया, कैपिटल एम द्रव्यमान का विमा इंटू वेग, वेग का एल टी माइनस वन, लेकिन स्क्वायर है तो ये क्या हो जाएगा, एल टू और टी माइनस टू, क्या डियर हो जाएगा, L two T minus two divide by radius. Radius के लिए अगर आप ध्यान से देखो तो ये क्या हो जाएगा, एल, क्या हो जाएगा, एल। अब ये एल आएगा ऊपर तो माइनस का हो जाएगा, भाई यहाँ से किसमें है, प्लस की एक घात, ऊपर आएगा तो माइनस की, और यहाँ दो से एक घट जाएगा तो एक बचेगा। तो इस प्रकार आप ध्यान से देखो तो ये बचा क्या, M L T minus two, क्या बचा dear, M L T minus two. और इधर से हम लेके क्या चल रहे थे, M L T minus two, यानी कि यहाँ भी वही आया, लेफ्ट हैंड साइड की विमा बराबर डियर किसके है, राइट हैंड साइड की विमा के। अतः हम क्या कहेंगे, वही भाषा कि अतः दिया गया सूत्र क्या है, विमीय विधि से सही है। जैसे बार बार लिख रहे हैं इसको आप लिख लेना। अब बच्चा इसके बाद जैसे आपको मान लिया अगला प्रश्न दे दिया गया है, क्वेश्चन ये है, हम अभी इसे पढ़ रहे हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि स्वतंत्रता पूर्वक एच ऊंचाई से गिरते हुए, हमने क्या कहा कि स्वतंत्रता पूर्वक स्मॉल एच ऊंचाई से गिरते हुए, स्मॉल एच ऊंचाई से गिरते हुए, स्मॉल एच ऊंचाई से गिरते हुए पिंड द्वारा प्राप्त वेग v, पिंड पिंड द्वारा पिंड द्वारा प्राप्त वेग स्मॉल we small we के लिए समीकरण के लिए समीकरण के लिए समीकरण v बराबर under root two G H यही टारसेली की प्रमेय में बच्चा हम लोग सिद्ध करके लाते हैं सेकंड पेपर में। तो यहाँ पर v बराबर under root two G H की हमें क्या करना है, इसके विमीय संतुलन का परीक्षण कीजिए। V बराबर टू जी एच के विमीय संतुलन विमीय संतुलन विमीय संतुलन का परीक्षण परीक्षण कीजिए परीक्षण कीजिए। जहां g गुरुत्वीय त्वरण है, जहां g क्या है डियर, जहां g जो है ये गुरुत्वीय त्वरण है, क्या है, गुरुत्वीय त्वरण है। तो आइए इसका करते हैं हम लोग परीक्षण। तो समीकरण हमें क्या दिया है, दिया गया समीकरण है v बराबर अंडर रूट दो जी एच। ध्यान से देखो, h इसने क्या कहा, स्वतंत्रता पूर्वक h ऊंचाई से गिरते हुए, यानी कि h ऊंचाई है, तो यहां पर हम क्या लिखेंगे, ऊंचाई की विमा। तो अभी हमने कहा था लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, गहराई, त्रिज्या, सब के सब क्या होंगे, L, यानी कि ऊंचाई की विमा यहां से डियर क्या बनेगी, ऊंचाई की विमा, ये तो हो गई आपकी कैपिटल L। उसके बाद में दो तो एक नियतांक है, इसे कोई मतलब ही नहीं, तो इसका विमीय सूत्र नहीं होगा। G है गुरुत्वीय त्वरण, तो गुरुत्वीय त्वरण की विमा, तो जैसा कि हम जानते हैं बार बार डालते आ रहे हैं एल टी माइनस टू, क्या डियर होता है, L T minus two. H क्या है, ऊंचाई लिख ही चुके हैं, वी क्या है, वेग, तो यहां से लिख दो वेग की विमा, तो वेग की विमा बार बार डाले हैं एल टी माइनस वन, क्या डियर होता है, एल टी माइनस वन। अब एक काम करिए, ये मान समीकरण में पुट कीजिए, तो ये मान, ये मान समीकरण या दिए गए समीकरण जैसे लिखना चाहूं, ये मान ऐसे लिख दो, दिए गए समीकरण में रखने पर, रखने पर, तो दिए गया समीकरण क्या है, v बराबर under root two G H, तो v वेग का विमा क्या होता है dear, L T minus one, क्या होता है, एल टी माइनस वन। फिर अंडर रूट में दो, तो दो यहां पर क्या है, दो तो डियर आपका है कांस्टेंट, इसे आप क्या करेंगे, नेग्लेक्ट कर दीजिए, तो ये नेग्लेक्ट बचा क्या, जी, जी का क्या होता है, एल टी माइनस टू, हमने कहा क्या होता है dear, L T minus two, और ऊंचाई, ऊंचाई का क्या होता है, एल, क्या होता है, एल। अब ध्यान से अगर आप देखें यहां पर, तो ये कुछ इस प्रकार से आपको नजर आएगा अंडर रूट। अब एल की वन और वन, वन वन क्या हो जाएगा टू, तो एल टू और टी माइनस टू क्या हो गया, टी माइनस टू, और इधर चल रहा है एल टी माइनस वन। अब ध्यान से देखो, इसका अगर हम under root L L two का निकालेंगे तो एल और टी माइनस टू का निकालेंगे तो टी माइनस वन, तो ये क्या आएगा, एल टी माइनस का वन। क्या डियर बच्चा? एल टी माइनस वन। ऐसे इधर से अगर आप देखें तो ये भी क्या एल टी माइनस वन। तो हम इस प्रकार क्या कहेंगे कि लेफ़्ट हैंड साइड की जो विमा है वो बराबर किसके है आप देख पा रहे होंगे, राइट हैंड साइड की। तो अतः दिया गया, अतः अतः दिया गया सूत्र या समीकरण या टॉरिसेली प्रमेय जो हमें दी है, अतः दिया गया दिया गया समीकरण, अतः दिया गया समीकरण क्या है, विमीय विधि से क्या है, सही है। क्या है, सही है। चलो एक प्रश्न और हम ले लेते हैं। हमने कहा कि मान लिया हमें उसने कुछ इस प्रकार का फार्मूला दे दिया, गतिज ऊर्जा का सूत्र दे दिया। क्या दे दिया, गतिज ऊर्जा के बराबर एक बटा दो एम वी स्क्वायर। तो जैसा कि हम जानते हैं के क्या है यहाँ पर, काइनेटिक एनर्जी, यानी कि, और हमने तुमको बता रखा है अपने विमीय सूत्र वाले लेक्चर में, चाहे कार्य हो, चाहे ऊर्जा हो, चाहे जो ऊर्जा, चाहे गतिज ऊर्जा, स्थित ऊर्जा, कोई भी ऊर्जा, उसमें क्या है, सबका विमीय सूत्र एक ही होता है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि सबसे पहले तो हम किसका देखेंगे, ऊर्जा का। किसका, ऊर्जा का, ऊर्जा का या लिख दो गतिज ऊर्जा का विमीय, विमीय सूत्र। तो गतिज ऊर्जा का विमीय सूत्र होता है M L two T minus two. क्या डियर होता है, एम एल टू और टी माइनस टू होता है। उसके बाद में एम क्या है, द्रव्यमान। तो जैसा कि हम जानते हैं कि द्रव्यमान का विमीय सूत्र क्या होता है, कैपिटल एम। और उसके बाद में वेग, वेग की अगर बात करें तो वेग का डियर क्या होता है, एल टी माइनस वन। क्या लाल मेरा होता है, एल टी माइनस वन। अब वही चीज कि ये मान कहाँ रखो, ये मान, ये मान दिए गए, दिए गए सूत्र या समीकरण में क्या करने पर, रखने पर। तो उठा के ये सब मान रख दीजिए। तो आप देखेंगे जब ये मान हम सब रख देंगे तो रखने पर ये कितना बनेगा, तो के, के का मान रखिए, तो के का हम कितना लिखे हैं बच्चा, M L two T minus two, ये तो वैसे ही लिख दो, बराबर का चिन्ह लगाओ। फिर क्या है, एक बटा दो, तो आप देख रहे हैं एक बटे दो बराबर यहाँ डियर क्या है, कांस्टेंट, इसे क्या करेंगे, छोड़ दो, कोई विमेय सूत्र नहीं होता, तो एम, एम का क्या हो जाएगा, इधर से ये हो गया द्रव्यमान का एम। फिर वेग, वेग का डियर क्या होता है, L T, L T minus one, लेकिन स्क्वायर है तो क्या हो जाएगा, एल टू और टी का माइनस का क्या हो जाएगा, two, L two T minus two. तो आप ध्यान से देखिए तो वही आ गया एम एल टू और टी माइनस टू। अब इधर से देखो, इधर भी तो वही चल रहा, एम एल टू और टी माइनस इधर क्या हो गया, टू हो गया। तो इधर से आप देखिए लेफ्ट हैंड साइड की विमा जो है वो राइट हैंड साइड की विमा के क्या है, बराबर। तो इसी प्रकार जैसे बार बार लिखते आए हैं ऐसे फिर लिख देंगे कि अतः दिया गया सूत्र में लेफ़्ट हैंड साइड की विमा बराबर किसके है? राइट हैंड साइड की विमा के। अतः दिया गया सूत्र विमीय रीति से या विमीय विधि से क्या है? सही है। तो बच्चों, हम आशा करते हैं कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। और आज के इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।